हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आप ही के चैनल मिस्टर AJMER TECHNICAL में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं all new Mahindra Bolero pickup four wheel drive four into four. इसका मुकाबला सीधा सीधा टाटा योधा फोर इंटू फोर और Isuzu D Max four into four से किया गया है दोस्तों। दोस्तों चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब जो कर लीजिएगा और पास लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इस चैनल पर आपको हर नई नई गाड़ी की अपडेट हमेशा इस चैनल से आपको मिलती रहे। दोस्तों तो शुरू करते हैं हम। हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके हेडलाइट यूनिट से। तो आपको यहाँ पर हाई बीम और लो बीम में आपको यहाँ पर हेलोजन बल्ब देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको इंडिकेटर में मिलेगा दोस्तों हेलोजन बल्ब। नीचे मिल जाती है आपको इसमें पार्किंग लैम्प्स और कुछ इस प्रकार के नई अट्रैक्टिव और वाइट कलर की आपको यहाँ पर मिलने वाली है इसकी न्यू ग्रिल। सामने मिलने वाला है महिंद्रा का लोगो। और दोस्तों यहीं बात कर लेते हैं इसके बम्पर की, तो आपको इसमें मेटल बम्पर मिलने वाला है, ये मिलने वाला है रिफ्लेक्टर, ये नीचे फुल लैम्प्स की जगह दी गई है, कंपनी फिटेड नहीं है, आप इसमें लगवा सकते हैं दोस्तों। यह मिलता है इसका टोइंग हुक। और यहीं पर बात कर लेते हैं इसका फ्रंट सस्पेंशन की, तो आपको इसके अंदर फ्रंट सस्पेंशन मिलने वाला है rear guard leaf spring front suspension में, और नीचे आपको फ्रंट एक्सल भी देखने को मिलेगा दोस्तों फ्रंट फोर बाई फोर का। यहाँ पर मिलता है सिंगल हॉर्न। और यहाँ पर दोस्तों जो बीच में गैप देख सकते हैं ये इसलिए दिया गया है ताकि रेडिएटर को अच्छी सी और ताज़ा हवा इसमें प्रदान हो सके दोस्तों। हम बात कर लेते हैं इसकी की की, तो आपको कुछ इस प्रकार की इसकी की देखने को मिलेगी इस all new Bolero four into four की। यहाँ बात कर लेते हैं साइड प्रोफाइल्स की, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं कि आप इसमें जो साइड क्लैडिंग्स दी गई हैं गोल्डन कलर की है दोस्तों। और ये टायर की बात करें तो आपको इसमें सेवन पॉइंट पंद्रह इंची का टायर मिलने वाला है स्टील रिम के साथ, और फ्रंट में इसमें डिस्क ब्रेक मिलने वाले हैं दोस्तों। यह मिलता है आपको side turn indicator, Bolero pickup power steering की आपको यहाँ पर इसमें ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे। और कुछ इस प्रकार है इसकी बोनट की लंबाई। इसके साथ साथ आपको मिलने वाला है दोस्तों डबल वॉशर और डबल ही इसमें वाइपर्स देखने को मिलेंगे आपको। और कुछ इस प्रकार की विंड स्क्रीन देखने को मिलेगी आपको इसमें। इसमें मिलने वाला है Mahindra set speed 80 kilometre per hours, 80 kilometre दोस्तों इसमें स्पीड लॉक है। यहाँ पर आपको ओआरएम देखने को मिलेगा कुछ इस प्रकार के, जिससे कि ड्राइवर अपने पीछे की साइड आसानी से कवर कर सकें। ब्लैक कलर के डोर हैंडल्स, की लॉक अनलॉक, और यहाँ पर आपको एयर के लिए जगह मिल जाती है। यहाँ पर मिलता आपको मजबूत फुट स्टेप, रियर विंडो। और ये बात कर लेते हैं इसके कार्गो स्पेस की। इसकी लंबाई दो हज़ार दो सौ इक्यासी एम एम, इसकी चौड़ाई पंद्रह सौ बत्तीस एम एम और इसकी जो ऊंचाई है वो है साढ़े सात सौ एम एम की दोस्तों। इसके रियर कार्गो स्पेस की आसानी से लोडिंग के लिए आपको मिलते हैं यहाँ पर हुक्स। और यहाँ मिलने वाली आपको फोर इंटू फोर की बेजिंग दोस्तों, four wheel, four wheel drive की।
यहाँ मिल जाती है इसकी फ्यूल फिलर कैप। और ये अगर इसके फ्यूल टैंक क्षमता की बात करें तो आपको इसमें मिलने वाला है सत्तावन लीटर का डीजल टैंक दोस्तों। और ये टायर भी आपको मिलने वाला है सेवन पॉइंट पंद्रह इंची का। और दोस्तों पीछे आपको इसमें ड्रम ब्रेक देखने को मिलेंगे। और यहाँ पीछे भी आपको मिलने वाली है गोल्डन कलर की क्लैडिंग्स। और यहाँ पर चेचस के यहाँ देख सकते हैं कि पीछे पत्ते सिस्टम दिए गए हैं चेचस के नीचे कुछ इस प्रकार से, और कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है इसका रियर लुक। ये बात कर लेते हैं इसके टेलीम यूनिट की। तो यहाँ आपको हेलोजन बल्ब के साथ रिवर्स इंडिकेटर और स्टॉप लैम्प हेलोजन बल्ब के साथ मिलने वाली है दोस्तों। पीछे का डाला ओपन करने के लिए यहाँ से हुक्स मिल जाएंगे, इसको आप लोग हटा के इसे नीचे कर सकते हैं। यह मिलने वाली है महिंद्रा की ब्रांडिंग आपको। एक और दो रिवर्स पार्किंग सेंसर देखने को मिलेंगे। नीचे मिल जाती है नंबर प्लेट्स की जगह और इधर मिल जाता है इसका स्पेयर व्हील। और यहीं बात कर लेते हैं इसके रियर सस्पेंशन की, तो आपको इसमें लीफ स्प्रिंग रिगार्ड सस्पेंशंस मिलने वाला है रियर में। और यहीं पे बात कर लेते हैं इसके डायमेंशंस की, तो आपको इसकी ओवरऑल लंबाई मिलने वाली है चार हज़ार आठ सौ उनसठ एम एम, चौड़ाई मिलने वाली सत्रह सौ एम एम और ऊंचाई मिलने वाली है अठारह सौ पैंसठ एम एम। और यहाँ अगर इसके व्हील बेस की बात करें तो तीन हज़ार चौदह एम एम का यहाँ पर आपको इसमें व्हील बेस देखने को मिलेगा और दो सौ एम एम का यहाँ पर आपको इसमें ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलेगा इस all new Bolero four into four का। और यहीं पर बात कर लेते हैं इसकी price की, तो आपको दस लाख चौरानवे हज़ार सात सौ बाईस रुपये इसकी ऑन रोड price बैठने वाली है अजमेर में दोस्तों। दस हज़ार रुपये आपको इसके साथ साथ मिलने वाला कैश डिस्काउंट और छः हज़ार रुपये की इसमें मिलने वाले आपको accessories. Body option chassis with cabin, deck body and deck cabin इस all new four into four की। इस all new Bolero four into four की पेलोड क्षमता है एक हज़ार पंद्रह के जी, ग्रॉस वेट है दो हज़ार सात सौ पैंतीस के जी और इसका क्रैब वेट है सत्रह सौ बीस के जी। माइलेज की बात करें तो चौदह से सोलह किलोमीटर कंपनी माइलेज का दावा करती है। यहाँ से ओपन करते हैं और सामने देख सकते हैं इसकी inner handle, lock unlock, window regulator handle, यहाँ मिलता है आपको इसका ग्रैब हैंडल्स, कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है इसके हैंड ब्रेक। और यहाँ पे सीटिंग कैपेसिटी देख सकते हैं डी प्लस वन है, कोई भी हैंड रेस्ट वगैरह नहीं आता इसके अंदर। ऊपर आप इसकी रूफ देख सकते हैं, उस प्रकार रूफ मिल जाती है, यह एयर के लिए मिल जाता है। और ये इसकी रूफ लाइट हेलोजन बल्ब के साथ।
दो इसमें आपको सीट बेल्ट मिल जाते हैं दोनों तरफ। ब्रेक क्लच एक्सेलेरेटर यहाँ से बोनट ओपन कर सकते हैं। हेडलाइट लेवलिंग कंट्रोल्स, ये है डीपीएफ के कंट्रोल्स। ऊपर मिल जाता है इसके हल्का सा यहाँ पर स्पेस आपको। थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील्स आपको यहाँ मिलने वाला है, महिंद्रा की ब्रांडिंग सामने लोगों के साथ। सिल्वर फिनिश आपको यहाँ देखने को मिलेगा इसमें। हेडलाइट यूनिट कंट्रोल्स इधर मिल जाता है आपको वाइपर्स के कंट्रोल्स। और सामने देख, देख सकते हैं इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, यहाँ से की ऑन करते हैं। और इधर आपको मिल जाता है इसका ऊपर की तरफ फ्यूल लेवल का गेज, नीचे मिल जाता है इसका टेम्परेचर, बीच में नौ सौ पचानवे किलोमीटर रनिंग दिखा रहा है। जीरो से एक सौ चालीस स्पीड दी गई है, लेकिन एट्टी किलोमीटर कंपनी इसमें लोग दी गई है स्पीड इसकी। बैटरी, ऑयल और डीजल की लाइट्स क्लस्टर में शो कर रही हैं। कुछ इस तरह का डैशबोर्ड आपको यहाँ मिलने वाला है। और यहाँ आप देख सकते हैं कि चारों तरफ चॉकलेटी कलर का इस्तेमाल किया गया है इसका। यहाँ पर आप स्पेस मिल जाता है मोबाइल वगैरह रखने के लिए। यहाँ पर म्यूजिक सिस्टम्स लगवाने के लिए कंपनी जगह दी गई है, आप इसमें लगवा सकते हैं। यहाँ स्पेस मिल जाता है। ये मिल जाता है हजार्ड्स के कंट्रोल्स। बारह वोल्टेज का चार्जर सॉकेट कंपनी ऑफर कर रही है आपको। यहाँ मिल जाता है मजबूत ग्रेब हैंडल्स आपको। यहाँ इधर स्पेस मिल जाता है, नीचे मिल जाता है इसका ग्लो बॉक्स। यहाँ ओपन करके देखते हैं और काफ़ी स्पेस मिल जाता है इसके ग्लो बॉक्स में आपको। और दोस्तों यहाँ देखने को आपको मिलेगा कि साइड डोर में इस प्रकार की मिलेगी आपको इसमें। सनवाइजर की बात करें तो आपको इसमें कोई भी टिकट होल्डर या फिर कोई भी वैनिटी मिरर नहीं देखने को मिलेंगे इसमें। इसकी रूफ कलर में आपको इसमें मिलने वाला है इसके सनवाइजर्स। उसकी I R M की बात करें तो नॉर्मली आपको इसमें I R M देखने को मिलेगा, कोई भी डे नाइट सिस्टम नहीं है इसके अंदर। और कुछ इस प्रकार का गियर लियर नो, फाइव फॉरवर्ड और वन रिवर्स गियर बुक के साथ यह मिलने वाला है इसका फोर इंटू फोर का gear unit, two wheel drive, four high neutral और फोर लो। और यहाँ पर इसमें मैट्स दिए गए हैं। जब गाड़ी आपको डिलीवर करेंगे कंपनी वाले तब आपको यहाँ पर लगा के देखेंगे दोस्तों। और इसके साथ साथ आपको मिलने वाले हैं owner manual, reflector, tool kit, medical kit और ये जैक वगैरह दोस्तों। ये गाड़ी डिलीवर होने के बाद आपको कंपनी ये देने वाली है दोस्तों। और यहाँ पर कुछ इस प्रकार का दिखाई देती है इसकी बॉडी केबिन अंदर की तरफ से। और यहीं पे बात कर लेते हैं इसके इंजन की, तो आपको इसके अंदर मिलने वाला है M two D I C R two point five litre four cylinder turbo charger B S six diesel engine जो पिचहत्तर एच पी की पावर व दो सौ एन एम का मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है। ये five speed manual Synchromax gear box के साथ आता है और इसमें four high four low gear भी मिलने वाला है जो इसकी पावर क्षमता को बढ़ाता है दोस्तों।
हाँ तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये all new Mahindra Bolero four into four, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care all friends.